नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आज के एक और वीडियो में। एंड इस वीडियो में अगेन ऑफिशियल वेबसाइट के बारे में एक इन्फॉर्मेशन आप सभी को देना चाहता हूं कि अगर आप ऑफिशियल वेबसाइट को लैपटॉप या फिर डेस्कटॉप पर ओपन करते हैं तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नज़र नहीं आएगी, वहां पर सब कुछ ओके चल रहा है फ्रेंड्स। लेकिन अगर आप onpassive.com website को मोबाइल फ़ोन के ज़रिए ओपन कर रहे हैं तो यहाँ पर कुछ फाउंडर्स को ये जो थ्री लाइन का ऑप्शन है, मीन्स जो हमारा Menu Bar है लेफ्ट साइड में ऊपर कॉर्नर पे, तो कुछ फाउंडर्स को ये दिखाई देता है एंड कुछ फाउंडर्स को इस टाइम पर आज के दिन दिखाई नहीं दे रहा है। तो जिनको दिखाई दे रहा है ये option means menu bar three line दिखाई दे रहा है तो उनको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, उनके लिए सब कुछ ओके है। लेकिन जिन फाउंडर्स को ये थ्री लाइन का ऑप्शन मीन्स Menu Bar का जो ऑप्शन है वो दिखाई नहीं देता है, उनके लिए यहाँ पर मैं दो तीन पॉइंट बताना चाहूँगा। सबसे पहला पॉइंट कि ये थ्री लाइन भले ही आपको दिखाई नहीं दे रही है, बट जैसे ही इस थ्री लाइन की जगह पे आ, इस पर क्लिक करेंगे आप तो आपका जो Menu Bar का जो टैब है, अबाउट अस का, लॉगिन का, मीडिया सेंटर का, ब्लॉग का, ये सारे टैब आपके सामने ओपन हो जाएंगे। भले ही आपको थ्री लाइन दिखाई नहीं दे रही है, लेकिन जैसे ही उस जगह पर आप क्लिक करेंगे तो सारे ऑप्शन आपको यहाँ पर नज़र आएंगे। इसके रिगार्डिंग मुझे मैक्सिमम फाउंडर्स के कमेंट भी रिसीव हुए, कॉल भी आए, मैसेज भी आए, तो आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी लोग बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हैं। एंड मैंने अगेन ये सारी चीज़ें चेक की, उसके बाद मैंने ब्राउज़र को अपडेट किया यस्टरडे शाम को, यानी कि रात में, एंड आज मॉर्निंग में भी मैं चेक कर रहा था तो ये ऑप्शन मेरे को दिखाई नहीं दे रहा था। दूसरी बात, मैं वहाँ पर क्लिक कर रहा था तो क्लिक करने पर भी आ, मुझे वो सारे ऑप्शन नज़र नहीं आ रहे थे। तो यहाँ पर मैंने अगेन इस टाइम पे अभी कुछ देर पहले मैंने ब्राउज़र को मैंने अपडेट किया, ब्राउज़र के हिस्ट्री को मैंने क्लियर किया, क्लीन किया, अपडेट किया। उसके बाद सारी चीज़ें क्लीन करने के बाद जब मैंने दोबारा से ओपन किया तो सब कुछ ओके हो गया फ्रेंड, यहाँ पर कोई भी दिक्कत नज़र नहीं आ रही है। दूसरा पॉइंट, अगर यहाँ पर किसी को थ्री लाइन का ऑप्शन नहीं दिख रहा है, लेकिन अगर आप जो आपका ये ब्राउज़र है अगर इसको आप डेस्कटॉप साइट में करके देखेंगे तो थ्री लाइन का ऑप्शन आपको दिखाई देगा फ्रेंड्स, ठीक है ना। जैसे ही आप अपने ब्राउज़र को डेस्कटॉप साइट में करेंगे तो वो थ्री लाइन का ऑप्शन आपको दिखाई देगा। दूसरी बात, जैसे मैंने अपने ब्राउज़र को जो हिस्ट्री था उसको क्लियर किया, क्लीन किया, ब्राउज़र को अपडेट किया, इसी प्रकार से आप सभी लोग पहले ब्राउज़र के हिस्ट्री को क्लियर कर दीजिए, एकदम क्लीन कर दीजिए। उसके बाद प्ले स्टोर पर जाइए, क्रोम लिखकर सर्च कीजिए, क्रोम का एप्लीकेशन आपके सामने आएगा, अपडेट का ऑप्शन वहां पर होगा, अपडेट पर क्लिक करके अपने ब्राउज़र को प्लीज़ अपडेट कर लीजिए। जो भी ब्राउज़र आप यूज़ करते हैं, गूगल ब्राउज़र या फिर क्रोम ब्राउज़र, सारे ब्राउज़र को आप अपडेट कर लीजिए। अपडेट करने के बाद ये जो थ्री लाइन का ऑप्शन है, मीन्स जो Menu Bar का ऑप्शन है, ये आपको ऊपर लेफ्ट साइड में कॉर्नर पे दिखाई देने लगेगा, जिस प्रकार से अभी आप मेरा देख पा रहे हैं फ्रेंड, ठीक है ना। ये मैंने यहाँ पर सब कुछ क्लीन कर लिया है, अपडेट कर लिया ब्राउज़र को अच्छे से, तभी मेरा ब्राउज़र अच्छे से वर्क कर रहा है फ्रेंड। सो अगर आपका ब्राउज़र मीन्स यहाँ पे onpassive.com का जो वेबसाइट है आपके लिए अगर अच्छे से ओपन हो रहा है, काम कर रहा है, तो आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपको इस Menu Bar की रिगार्डिंग आपको कोई भी प्रॉब्लम नज़र आ रही है आपके ब्राउज़र में, तो प्लीज़ अपने ब्राउज़र के हिस्ट्री को क्लियर कर लीजिए, क्लीन कर लीजिए। उसके बाद प्ले स्टोर पर जाकर अपडेट कीजिए। अपडेट करने के बाद जब आप दोबारा चेक करेंगे अपने ब्राउज़र पर onpassive.com website को, तो वहाँ पर आपको सब कुछ ओके नज़र आएगा फ्रेंड। और इसके रिगार्डिंग मैंने रात में ही सपोर्ट को मेल कर दिया था, तो यहाँ पर अगर कुछ टेक्निकल इशू भी रहा होगा तो वो भी ओके हो चुका है। तो आप लोग अपना ब्राउज़र अपडेट करके आराम से ऑफिशियल वेबसाइट को अगेन आप चेक कर सकते हैं, आप कोई भी दिक्कत नहीं है फ्रेंड्स।